यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ शिमला में पानी को लेकर देश दुनिया भर में हुई फजियत के बाद अब सरकार शहर के लिए योजना तैयार कर रही है सरकार अब अगले साल मई जून में पानी के संकटना होने का दावा कर रही है मुख्यमंदरी जॉयराम ने शिमला में कहा कि भविश्य में जल संकटना हो इसके लिए दूरगामी योजना सरकार बना रही है जॉयराम चाकुर ने कहा कि पानी को लेकर वे खुद हर दिन मॉनिटरिंग करते रहे और जब तक शिमला में पानी का संकर था हर रोज बैठके की उन्होंने कहा कि वे अवस्ताएं बहुत खराब थी और उसे ठीक करने में तो समय लगेगा ही मुझ झाल चाल पानी को उन्होंने का समय...